फिक्के बदाव का सुवागता बड़ी कबर करू करते हैं सवाई माधुपूर में ACB की बड़ी कारवाई देखने को मिलिये हैं पिलोदा थाने में सवाई माधुपूर और करोली ACB टीम की सैंट कारवाई हैड कोंस्टेबल जग्दीशे सिंग और दलाल राजूलाल को ट्रैप किया है दस असार के रिश्वत लेते ACB ने ट्रैप किया है नुकदमे में मदद करने के एवज में घूस की डिमांड किया है ESP सुरेंदर शर्मा ने पीडित की शिकायद का सत्यापन कराया है सत्यापन के बाद DSP अमर सिंग ने कारवाई को अंजाम दिया है एक और घूस कोर डबोचे गए ACB जिस सरी के से कारवाई कर रही है ऐसा लगता है हर दिन की अब अपराधियों में डर होगा अब घूस कोरों में डर होगा लेकिन हर दिन फिर नई कारवाईया नए घूस कोरों को इरासत में लिया जाता है घूस कोरों में डर दिखाई नहीं दे रहा जबकि ACB अपने स्वनिम दोर से गुसर रही है जहां ACB ने बकायदा एक नंबर भी जारी किया गया जिस पे आप फोन कीजिए शिकायद कीजिए घूस कोरों को पकड़वाईये मेरे सयोगी नवीन जूर्चों के नवीन किस तरीके से इस कारवाई को अंजाम दिया गया जिए बिलकुल ACB को एक बड़ी कामयाभी हाथ लगी ACB ने कारवाई करते जो पिलोदा थाना है वहां के जो हैड कॉंस्टेबल जग्दिस सिंग और उनका जो दलाल है प्राइवेट विक्ती है राजुलाल शर्मा को ACB ने दस हजार रुपे की गूस लेते वे रंगे रातों कि रफतार किया है दरसल 20,000 रुपे की गूस की डिमांड की गई थी जिसके अंदर से 5,000 रुपे पहले ले चुके थे और आज 10,000 रुपे की गूस लेते वे ACB ने दोनों रुपे को गिरफतार कर लिया है साथियां को बता दूँ कि ये एक परिवादी ACB को आश पहुचा था उसने सिकायता चराई थी तो उसके खिलास उसके और उसके परिजनों खिलास एक मुकदमा दरस्टा और उस मुकदमे में मद्द करने की एवज में बीश हजार रुपे की घृष्वत की डिमांड की गई की तो एसी बी ने इसका बैरिफिकुशन करवाय था और बैरिफिकुशन करवाने के बाद आज इस कारवाई को अंजाम दिया है जो आरोपी है वे एसीब की गिरफ्त में है दोनों जो तो दोनों भ रुष्वें उनके जो आवास एउन पर वी एसीब की देम पहुंच फुकी हैं कर कि सर्च की जा रही है घर की सर्च में क्या कुछ निकलता है वो एक डेखने वाली बात होगी एसीबी ने मौके से कुछ दसतावेज़ों को भी जब dieta को भी उखिया और जो जवदीज सिंग है, हर कोस्टबल, उनके लिए ये रिशुटी डिमांड कर रहा है.